किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। सबसे पहले आप सबको रंगों के इस त्योहार होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज मैं आपके सामने एक प्रस्तुति करने जा रहा हूं और यह है मेरी गौ माता गोमती के बारे में। अब मैं आपको दिखाता हूं कि जो मेरी गौ माता है उसके लिए मैंने कैसा निवास स्थान बनाया है और वो हमें क्या चीज़ें प्रदान करती है। जो हम उसकी सेवा करते हैं, जो उस पर खर्च करते हैं, उसके बदले में क्या वो हमें उससे अधिक देती है। आइए मिलते हैं गौ माता के निवास स्थान से। ये यहाँ से इसका एरिया है। इस एरिया में जब हम एंटर होते हैं तो यहाँ पर ये कुछ कच्चा स्थान है। ये देखिए, जो मैंने छोड़ा है कि अगर गौ माता को ये लगता है कि मुझे मैट या पक्का स्थान पसंद नहीं है तो वो यहाँ पर हो सकती है। ये हमने गर्मियों में रात के लिए भी रखा है और सर्दियों में धूप जब आती है उसके लिए रखा है। इसके बाद आइए आप देखिए कि ये जो है पोर्शन है, यहाँ पर एक हमने पार्टीशन लगाया है, दो मैट हैं, ये चार बाई आठ के मैट हैं। तो यहाँ पर गौ माता और उसका बछड़ा गोपू, जिसका नाम हमने गोपू रखा है, और हमारी गौ माता का नाम है गोमती। तो यहाँ पर वो घास खाते हैं और विश्राम करते हैं। ये एक छोटा सा हमने उसके जो भूस वगैरह रखते हैं, छोटा सा स्टोर बनाया है। सीमित जगह थी कि जहाँ पर हम लाकर गांव से स्टोर कर देते हैं और यहाँ से थोड़ा-थोड़ा लेते हैं। मेरे खेत में जो बाग में बहुत अधिक मैंने जमी बो दी थी और अब वो इतनी अच्छी हो चुकी है जिस पर अनाज भी है, अधिकतर वो उसे खाना पसंद करती है। ये एक छोटा सा स्थान हमने सेपरेट बनाया है गोपू के लिए कि गोपू उधर से अपनी माता के साथ में खाना भी खाता रहता है और ये कच्चा हमने रखा है। एक ये पार्टीशन है जहाँ पर सुबह सुबह और शाम को हम घास करते हैं और गौ माता यहाँ पर रहती है। ये देखिए, अब गौ माता हमें क्या देती है, देखिए हम इसका गोबर इकट्ठा करते हैं। यहाँ पर जितना भी गोबर इकट्ठा करते हैं उससे हम विभिन्न प्रकार के प्रोडक्ट बनाते हैं। और यहाँ ये पेशाब इकट्ठा होता है, ये देखिए, ये हमने बताया है, ये पेशाब इकट्ठा होता रहता है यहाँ पर। इसी प्रकार उस एरिया के लिए वहाँ पर पेशाब इकट्ठा होता है।
और इसे हम फिर एक ड्रम में यहाँ पर जैसे ही वो भर जाते हैं तब हम उसे ड्रम में इकट्ठा कर लेते हैं। इस ड्रम में 100% पेशाब नहीं है, थोड़ा पानी भी मिला हुआ है, थोड़ा जो गोबर का रस है वो भी है, पर हम सबको इकट्ठा करते हैं। चूँकि हमें 1000 लीटर ड्रम में जीवामृत के लिए 50 लीटर पेशाब चाहिए, तो हम इसे 200 से 250 लीटर डालेंगे, क्योंकि अंततः आपको पानी ही मिला। ये हम यहाँ पर इसका रोज़ जो साफ गोबर है उसको इकट्ठा करते हैं और इसे पॉलीथीन से ढक देते हैं। और आज हमने इसमें ये 50 किलो गोबर लिया है जो हमें 1000 लीटर के लिए चाहिए, और ये 5 किलो गुड़ हमने लिया है और 5 किलो बेसन लिया है। ये हुई इसके जीवामृत बनाने की बात। अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। मेरे फार्म पर समय का दूध हम इसमें रखते हैं यहाँ पर, और इससे घी बनाते हैं। और मैं तो सुबह को एक सूखी रोटी मक्खन के साथ में और एक गिलास मट्ठा रोज़ सुबह को पीता हूँ, और 2 गिलास मैं दोपहर को मट्ठे के पीता हूँ। यहाँ पर हमने ये दूध कढ़ना रख दिया है और ये सारा दिन कढ़ता रहेगा, जो बिल्कुल पारंपरिक पद्धति है। इसके नीचे जो लगे हुए हैं उपले हैं, और ये उपले हमारी Gaumata के गोबर से ही बने हैं। अब इससे एक प्रोडक्ट निकलता है, ये देखिए राख। मैं सोच रहा हूँ कि इस राख को सीधी पौधों में न देकर और मैं इसको जीवामृत के ड्रम में ही डाल दूँ। हमें देखते हैं कि क्या प्राप्त होगा। आइए एक चीज़ मैं और दिखाता हूँ। साथियों, ये मैंने बिनौले और ये इसके लिए अनाज का प्रबंध किया है, और एक डॉक्टर से जब मैं मिला तो ये देखिए, ये मैंने इसके लिए मिक्सचर तैयार करा है। क्या है इस मिक्सचर में? इस मिक्सचर में है 60% अनाज, 30% खली। अनाज में मैंने लिया है मक्का, चना और गेहूं, और मैंने अपने घर की सरसों की खली ली है 30%, और 10% में जो 10% का भाग है उसमें से 40% मैंने लिया है जो चावल की पॉलिश होती है, और इसमें मिलाया है मैंने कुछ मिलाया है मिनरल मिक्सचर जो ख़रीदा है, और नमक मैंने मिलाया है इसमें। इतनी चीज़ों के साथ ये आपका जो अनाज मिला है, जिसे मैं लगभग, ये मेरा है आधी किलो का, एक किलो सुबह और एक किलो शाम को देता हूँ इसको करने के लिए। इसके अलावा मैं कुछ नहीं देता, हरा खिलाता हूँ और ये करता हूँ। क्योंकि मेरी जो Gaumata है ये अभी-अभी प्रेग्नेंट हुई है, तो मैंने अभी बिनौले देना बंद कर दिया है इसको।
तो देखिए Gaumata हमें कितनी चीज़ें दे रही है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हम जीवामृत कहाँ पर और किस प्रकार बना रहे हैं। आइए देखिए। किसान साथियों, ये हमने ले लिया है 50 किलो गोबर, 5 किलो गुड़ और 5 किलो बेसन और थोड़ी सी मिट्टी ले लेंगे।
ये मेड़ की।
1000 लीटर की टंकी है जो हमने सुबह यहाँ तक इसको भर दिया है, यहाँ तक। और अब इसमें ये सब चीज़ें डालेंगे और डालकर इसको ऊपर से भर देंगे। और अब जिस प्रकार गर्मी है ये 5 दिन में तैयार हो जाएगा। कुछ भाई पूछेंगे कि आजकल गर्मी हो रही है, धूप है, आप कैसे रखते हैं? मैं मानता हूँ, आप देखिए कि मैंने ये पोल लगवाए हैं इसमें चारों, इसके ऊपर हम कपड़ा कर देंगे, इस तरह से कवर करेंगे। अभी इतनी धूप नहीं है और फिर बाग भी आ जाएगा, ये वैसे ही ठंडे रहेंगे। और तीसरा कारण है कि इसमें 1000 लीटर पानी है, वो इतनी जल्दी गर्म नहीं होता। और चौथा कारण है कि ये सफ़ेद रंग की है, ये हीट को रिफ्लेक्ट करती है, जो भी किरणें आएंगी वो रिफ्लेक्ट होंगी और अंदर पानी कम गर्म होगा। किसान साथियों, इस प्रकार जीवामृत हर 10 दिन में मैं 1000 लीटर अपने पौधों में प्रयोग करूंगा।
इस प्रकार
ये मेरी मुहिम है अपने घर पर बने उत्पादों से, जितना अधिक हो सकता है अपने घर पर बने उत्पादों से जैविक खेती करना। उस दिशा में मेरा एक प्रयास है। मुझे आशा है कि मैं 1-2 साल में एक बहुत अच्छा मॉडल आप लोगों के सामने प्रस्तुत करूंगा। इसमें मैं वर्मी वाश भी बना रहा हूं। एक ड्रम में हमारे यहाँ वर्मी वाश भी बनता है और केंचुआ खाद भी, जो गोबर बचता है उससे केंचुआ खाद भी बनाएंगे। तो हमारी Gaumata और गोपू के गोबर से थोड़ा और बड़ा होगा ये, इनके गोबर से हम इतनी मात्रा में जैविक खाद बनाएंगे कि हमें बाहर से खाद खरीदने की आवश्यकता नहीं होगी। जितना इस पर खर्चा होगा उससे अधिक ये हमें वापस देगी।
एक बात।
और जब ये मेरा पहली बार तैयार होगा, इसे में मैं राख भी मिलाऊंगा और मैं इसको तैयार होते ही एक सैंपल भेजूंगा टेस्ट करने के लिए और फिर आपको बताऊंगा कि इस वाले जीवामृत में क्या है। इसमें हम लगभग 5 किलो सरसों की खली भी डालेंगे। जब ये तैयार होगा, इसको मैं लैब में फिर टेस्ट कराऊंगा और टेस्ट कराने के बाद में मैं वो रिपोर्ट आपको दिखाऊंगा। और ये मेरा प्रयास होगा कि मेरे खेत में कम से कम 15 दिन में एक बार पूरे खेत में इसमें जीवामृत का प्रयोग हो। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।